सब्सक्राइब कीजिए कम्म्यूटी हेल्थ ओफिसर यूटूब चैनल को और पास में जो बेल आइकन है उसके ओल नॉटिफिकेशन को प्रेस कर दीजिए ताके आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके हलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टू अवर यूटूब चैनल मैं हरी नागर आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ तो दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि किस प्रकार से CHO के द्वारा हल्थ और वलनेस संचर में टेली कंसल्टेशन रजिस्टर को मैंट किया जाता है और साथ ही हम बताएंगे टेली कंसल्टेशन रजिस्टर के फॉर्मेट के बारे में तो दोस्तों इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अन तक जरूर देखें क्योंकि ये वीडियो हमारे सभी साथी CHO के लिए बहुत ही इंपोर्टेंट होने वाला है So friends, let's start our today video तो सबसे पहले हम बात करेंगे टेली कंसल्टेशन के बारे में तो टेली कंसल्टेशन के द्वारा दूरस्त ग्रामिन शेतरों में जहां पूर्ण रूप से स्वास्त सुविधा हैं वो पलब्द नहीं हैं वहाँ व्यक्ति घर बेटकर डोक्टर से ओनलाइन परामर्श ले सकते हैं तो हेल्ट एंड वल्नेस सेंटर में यदि कोई व्यक्ति क्रिटिकल इल्नेस के साथ आता है तो उस कंडिशन में उसका इसंजीवनी ओपिडी के द्वारा टेली कंसल्टेशन करवाया जाता है तो अब हम बात करेंगे टेली कंसल्टेशन रजिस्टर के फॉर्मेट की बारे में तो यहां मैंने example के तौर पर टेली consultation register को financial year से start किया है तो हमने यहां 1 अपरेल 2022 से 30 अपरेल 2022 का example लिया है तो सबसे पहले column आता है serial number का तो आप serial number mention कर दीजिए देन उसके बाद में अगला column आता है patient name का तो patient name mention कर दीजिए देन उसके बाद में आता है age and sex का तो यहां पर patient की age कितनी है वो mention करिए patient male है या female वो भी mention कर दीजिए देन उसके बाद में आता है patient ID and consult ID तो यह जो दोनों चीज़े हैं यह जब हम e-sanjuni opd करते हैं तो last में एक prescription slip निकल कर आती है तो वहां पर consult ID भी लिखा होता है patient ID भी लिखा होता है तो वही ID यहां पर mention कर दीजिए देन उसके बाद में अगला कोलम आता है mobile number का तो mobile number वही mention करना है जिससे आपने registration किया था और patient का e-sanjuni opd करवाया था देन उसके बाद में आता है अगला कोलम complaints का तो patient की complaint यहां पर mention कर दीजिए कि patient की क्या क्या complaints थी देन उसके बाद में अगला कोलम आता है treatment और advice का तो इस कॉलम में आप treatment और advice को mention कर दीजिए और वही treatment आपको यहां पर mention करना है जो कि आपने e-sanjuni opd के द्वारा करवाया था और वो prescription slip में mention था देन उसके बाद में last कॉलम आता है doctor name का तो जिस doctor ने आपका e-sanjuni opd टेली consultation करवाया है तो उस doctor का नाम वहां पर mention कर दीजिए तो इस प्रकार से जो patient की detail है e-sanjuni opd वाली वो आपको मन्त के last तक maintain करनी है तो हमने जैसे कि यहां पर 1 April 2022 से 30 April 2022 तक का example लिया था तो मन्त के last में 30 April 2022 को आपको क्या करना है लास्टी लास्ट में जितने भी patient आये थे e-sanjuni opd के लिए तो उनकी detail वहां पर mention कर दीजिए तो जैसे कि मैंने यहां पर mention कर रखा है last में कि total मिला कर मेरे पास 45 patient तेली consultation करवाने के लिए आये थे जिसमें से 25 male थे और 20 female थी तो इस प्रकार से आपको last में पुरी detail mention करनी होती है तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको यह हमारा video useful लगा होगा, knowledgeable लगा होगा, interesting लगा होगा अगर लगा है तो प्लीज इस video को like कीजिए क्योंकि आपके एक like से हमको motivation मलता है साथी ये video आपके साथी CHO को भी share कर दीजिए अगर आपको किसी भी प्रकार के curious हैं तो comment box में जाईए comment करिए Thank you so much